Hello guys, I am Ricky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जानते हैं, आज हम उपस्थित हुए हैं आपके लिए लूसेंट सामान्य विज्ञान का रसायन विज्ञान वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ये पार्ट थ्री होगा। इसमें हम लोग 100 से लेकर के 150 तक के रसायन विज्ञान के ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए आगाज करते हैं आज पार्ट थर्ड की, और आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा क्योंकि इसमें 700 प्रश्न है और मैं सबको पोस्ट करूंगा अपने चैनल पर। ये रसायन, रसायन विज्ञान का, लूसेंट सामान्य विज्ञान का प्रश्न है। तो चलिए आगाज करते हैं। पहली जो क्वेश्चन है उसका 100 नंबर, वो है किसी परमाणु रिएक्टर में भारी जल क्या होता है। तो किसी परमाणु रिएक्टर में भारी जल हाइड्रोजन के अपेक्षाकृत भारी समस्थानिक का एक ऑक्साइड होता है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, 101 प्रश्न को लेते हैं। नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है ईंधन की तरह, स्नेहक की तरह, विमंदक की तरह या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा मित्र, विमंदक की तरह। किसकी तरह होगा? विमंदक की तरह। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली प्रश्न को देखते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रशीतक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाले पदार्थ है साधारण पानी, द्रव हाइड्रोजन, द्रव अमोनिया या भारी जल। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वो होगा भारी जल। ये सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आयनिक यौगिक में सं, आयनिक यौगिकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक है आयनिक यौगिक अल्कोहल में अघुलनशील होते हैं। दो कह रहा है आयनिक यौगिक ठोस अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? केवल एक, केवल दो, ऑप्शन तीन है एक और दो दोनों, ऑप्शन चार है नौ तो एक और नौ ही दो। तो राइट आंसर जो इसका होगा मित्र वह ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, केवल एक सही है, है ना, कि अर्थात आयनिक यौगिक अल्कोहल में अघुलनशील होता है। NaCl में यह बंध है, आयनिक बंध है, सहसंयोजी बंध है, उपसहसंयोजी बंध है या H बंध है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा कि इसमें आयनिक बंध है, है ना, NaCl में आयनिक बंधन है। चलिए, दो परमाणुओं के बीच की बंध की डैश प्रकृति अधिक होती है यदि उनकी विद्युत ऋणात्मकता का अंतर कम हो। ऑप्शन एक ध्रुवीय, ऑप्शन दो धात्विक, ऑप्शन तीन आयनिक और ऑप्शन चार है सहसंयोजक। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी राइट है, सहसंयोजक जो है इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। डैश बंध पानी के अणु के भीतर परमाणुओं को बांध कर रखता है। ऑप्शन एक अध्रुवीय सहसंयोजक, ऑप्शन दो ध्रुवीय सहसंयोजक, ऑप्शन तीन है आयनिक, ऑप्शन चार है निर्देशांक। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 106 का वो ऑप्शन नंबर बी होगा मित्र, ध्रुवीय सहसंयोजक, ये सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक धातु के फॉस्फेट का सूत्र M H P O four है, इसके क्लोराइड का सूत्र, सूत्र होगा M C L, M two C L two, M C L two या एम सी एल थ्री। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एम सी एल टू, ये सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं।
बेरियम को आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन विन्यास प्राप्त करने के लिए डैश इलेक्ट्रॉन को खोना होता है, एक, दो, तीन या चार। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्थात दो इलेक्ट्रॉन को खोना पड़ता है। चलिए, ऑक्सीकरण प्रतिक्रिया में निम्नलिखित में से क्या होता है? इलेक्ट्रॉन में वृद्धि होती है, इलेक्ट्रॉन में कमी होती है, प्रोटीन में वृद्धि होती है, प्रोटीन में कमी होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, है ना, इलेक्ट्रॉन में कमी होती है, ये सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑक्सीकरण अर्थात उपचयन में ऑप्शन एक, किसी पदार्थ से हाइड्रोजन विस्थापित होता है, किसी पदार्थ में धन विद्युत तत्व जोड़ा जाता है, धन विद्युतीय तत्व का अनुपात बढ़ता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, नौ तो एक और नौ ही दो। तो सही आंसर जो इसका है ऑप्शन नंबर एक राइट है, केवल एक, ये जो है केवल एक, ये सही है, अर्थात किसी पदार्थ से हाइड्रोजन विस्थापित होता है ऑक्सीकरण में। ऑक्सीकरण में क्या होता है? किसी पदार्थ से हाइड्रोजन विस्थापित होता है। निम्नलिखित रासायनिक तत्वों में से किस एक तत्व की अपनी सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था समान होती है? कार्बन, फ्लोरीन, हाइड्रोजन या ऑक्सीजन। तो राइट आंसर जो इसका है वह ऑप्शन नंबर बी होगा मित्र, फ्लोरीन। कौन होगा? फ्लोरीन। तो रासायनिक तत्वों में से एक फ्लोरीन एक ऐसा तत्व है, उसकी अपनी सभी यौगिकों में ऑक्सीकरण अवस्था क्या होती है? समान होती है। चलिए, इसका ऑक्सीकरण अंक सदैव एक होता है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन। क्या राइट आंसर होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, फ्लोरीन, है ना, फ्लोरीन। इसका इसका ऑक्सीकरण अंक सदैव क्या होता है? एक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ एफ टू में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस टू होती है, माइनस टू होती है, प्लस वन होती है, माइनस वन होती है। इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए होगा मित्र, प्लस टू होती है, है ना, ये प्लस टू सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाइड्रोजन के लिए ऑक्सीकरण अंक सदैव शून्य होता है, हाइड्रोजन के लिए ऑक्सीकरण अंक सदैव प्लस वन होता है, हाइड्रोजन के लिए ऑक्सीकरण अंक सदैव माइनस वन होता है, हाइड्रोजन के लिए एक से अधिक ऑक्सीकरण अंक होते हैं। अब देखिए इसका राइट आंसर कौन सा लग रहा है आपको? तो ऑप्शन नंबर हो सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट है, हाइड्रोजन के लिए एक से अधिक ऑक्सीकरण अंक हो सकते हैं। चलिए, निम्नलिखित में सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट क्या है? ऑक्सीजन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है या आयोडीन है? सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, फ्लोरीन। कौन सा होगा? फ्लोरीन। सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट फ्लोरीन होगा। चलिए ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सी एक अपचायी अभिक्रिया है? ऑप्शन एक देखिए एम जी एस है, ये O two, M G O O two, ये S plus O two, S O two, two H G O, इससे उष्मा के साथ बन गया two H G plus O two. Option चार है M G S plus M G S. तो राइट आंसर इसका कौन सा आपको लग रहा है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, ये ऑप्शन नंबर सी राइट है, एक अपचायी अभिक्रिया। ये एक क्या है? एक अपचायी अभिक्रिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभिक्रिया Z N O plus C, Z N plus C O में सी निम्नलिखित में से किस एक के रूप में कार्य करता है? अम्ल के रूप में, क्षार के रूप में, उपचायक के रूप में या अपचायक के रूप में? तो इसका right answer option number D हो जाएगा, ये अपचायक के रूप में। क्या होगा? अपचायक के रूप में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। देखिए क्या है, अब इसका सही सही आंसर क्या होगा। एक तरफ यौगिक है, एक तरफ सूची दी गई है। तो देखिए यह जो है आपका प्रश्न संख्या 118 है और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। तो चलिए हम लोग सुमेलित करते हैं। एक का दो, जो ए है इसका दो से सुमेलित करना है इसको। तो जो सोडियम हाइड्रोक्साइड होगा ये क्षार है, अल्कली है, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षार है। दूसरा है कैल्शियम ऑक्साइड, ये क्षीण अर्थात अम्ल है, है ना, कैल्शियम ऑक्साइड क्षीण है। और जो एसिटिक अम्ल है ये क्षारक है, एसिटिक अम्ल क्या है? क्षारक है अर्थात बेस है। और जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, है ना, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है वह प्रबल अम्ल है, वह क्या है? प्रबल अम्ल है। अब आप ऑप्शन भी ऑप्शन सी से मिला सकते हैं। देखिए ए का दो मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है क्षार हो गया, बी का फोर अर्थात कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो हो गया ये बी का फोर हो गया। तो यहाँ पर ये मिलान जो है आपका गलत हो, एक मिनट जरा सा, एक बार पुनः हम इसको कर लेते हैं। ए का दो है तो ये जो दो वाला होगा वो राइट होगा, सॉरी सॉरी जरा सा जरा सा, ठीक है। सोडियम हाइड्रो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षार है, कोई दिक्कत नहीं है। बी का फोर है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्षारक है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है। और एसिटिक अम्ल जो है ये क्षीण अम्ल है, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है यह प्रबल अम्ल है, है ना। अब ऑप्शन को देख लीजिए। तो यहाँ से अगर देखिएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या हो गया? अल्कली, ये क्षार हो गया। कैल्शियम ऑक्साइड क्या हो गया? ये क्षारक हो गया। और एसिटिक अम्ल क्या हो गया? ये क्षीण अम्ल हो गया। और हाइड्रोक्लोरिक क्या हो गया? प्रबल अम्ल हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एम्फोटेरिक अर्थात उभयधर्मी पदार्थ किस रूप में क्रिया करता है? अम्ल के रूप में, क्षार के रूप में, अम्ल और क्षार दोनों के रूप में, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, है ना। ये क्या होगा? अम्ल और क्षार दोनों के रूप में, है ना। एम्फोटिक जो है उभयधर्मी पदार्थ किस रूप में क्रिया करता है? तो ये अम्ल और क्षार दोनों के रूप में क्रिया करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि एक पदार्थ का पीएच मान सात से कम होता है तो इसे माना जाएगा न्यूट्रल, निष्पक्ष, आयन, एसिड, तेजाब या क्षार। तो सही आंसर इसका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही होगा, एसिड तेजाब, ये सही आंसर है। चलिए, अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होता है? 5.5 या कम, 12.5 या ज़्यादा, 10.5 या ज़्यादा, 8.5 या ज़्यादा। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 5.5 या कम, ये अम्ल वर्षा का पीएच मान है। बहु आसूत जल के एक नमूने का पीएच मान है शून्य, फोर्टीन, शून्य के अति निकट या सात के अति निकट। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात शून्य के अति निकट, है ना, शून्य के अति निकट। आगे बढ़ते हैं। मानव रक्त के पीएच का अनुमानित मान है 7.4, 7.9, 6.7 या 8.1। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा 7.4, ये जो है राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शून्य के बराबर पीएच वाला विलयन होता है अत्यधिक क्षारीय विलयन, अत्यधिक अम्लीय विलयन, दुर्बल अम्लीय विलयन या उदासीन विलयन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा मित्र, अत्यधिक अम्लीय विलयन, ये सही है। चलिए ठीक है। निम्नलिखित में से किस अम्ल में क्षारकता तीन है? Disodium hydrogen phosphate, sodium phosphate, phosphoric अम्ल या सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट। तो इसका right answer option number C हो जाएगा, फॉस्फोरिक अम्ल। क्या होगा? फॉस्फोरिक अम्ल जो है, इस अम्ल की क्षारता, क्षारकता कितनी होती है? तीन है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल विद्युत अपघटन है? Hydrochloric acid, oxalic acid, acetic acid या अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो इसका right answer option number A होगा मित्र, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। कौन सा होगा? हाइड्रोक्लोरिक, ये ऑप्शन नंबर ए राइट है। चलिए, दूध अर्थात मिल्क है पायस, निलंबन, फोम या जेल। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पायस। मिल्क क्या है? एक पायस है। चलिए ठीक है। जब दो तरल पदार्थ, जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं और सॉल्यूशन नहीं बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? सॉल्वेंट, डीकैंटेशन, अभिसरणीय या सॉल्यूट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात अभिसरणीय, अभिसरणीय अर्थात इमिसिबल। जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं हैं, नहीं और सॉल्यूशन नहीं बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे अभिसरणीय कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
शक्कर के घोल में शक्कर एक डैश है, एक विलायक है, एक घुला हुआ पदार्थ है, एक कोलाइड है या सस्पेंशन है। तो इसका right answer option number B होगा, यह एक घुला हुआ पदार्थ है। क्या है? एक घुला हुआ पदार्थ है। चलिए, मक्खन कोलाइड कब बनता है? जब प्रोटीन पानी में छितरा जाता है, जब पानी में वसा छितरा जाता है, जब वसा की गोलिकाएं पानी में छितरे जाते हैं, जब कार्बोहाइड्रेट पानी में घुल जाते हैं। तो इसका right answer option number C होगा मित्र, जब वसा की गुलिकाएं पानी में छितरे जाते हैं मक्खन कोलाइडी तब बनता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। स्मॉग किसका संयोजन है? हवा और जलवाष्प, पानी और धुआं, आग और पानी, धुआं और कोहरा। इसका right answer option number D होगा, धुआं और कोहरा का। स्मॉग जो है धुआं और कोहरा का संयोजन है। एक घोल जिसकी कोलाइडी विलयन होती है, एक घोल किसकी कोलाइडी विलयन होती है? द्रव में द्रव की, द्रव में ठोस की, द्रव में गैस की, द्रव ठोस में ठोस की। तो राइट आंसर इसका जो 132 का होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, द्रव में द्रव की। एक घोल किसकी कोलाइडी विलयन है? द्रव में द्रव की कोलाइडी विलयन है। चलिए, निम्न में से कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है? बॉयल का नियम, जूल का नियम, एवोगाड्रो का नियम या चार्ल्स का नियम? सही आंसर आप जान ही रहे हैं, जूल का नियम। ऑप्शन नंबर बी राइट है। जूल का जो नियम है यह गैस से संबंधित नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, कौन सा समीकरण चार्ल्स नियम को प्रकट करता है, है ना? ऑप्शन एक है V is directly proportional C by T, V is directly proportional I one by P, V is directly proportional T, V is directly proportional one by V। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर सी है मित्र, अर्थात V जो है वह डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है T का। ऑप्शन सी राइट है। चलिए, समान तापमान एवं दबाव पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या बराबर होती है, इस नियम को कहा जाता है बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, एवोगाड्रो का नियम या गे लुसाक का नियम। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, इसको कहते हैं एवोगाड्रो का नियम, एवोगाड्रो का नियम। ये ऑप्शन नंबर सी राइट है। किसी गैस का आणविक द्रव्यमान डैश होता है। ऑप्शन एक, उसके वाष्प दाब से दुगुना, उसके वाष्प दाब के बराबर, उसके वाष्प दाब से आधा, उसके वाष्प दाब से असंबद्ध, वाष्प दाब से असंबद्ध। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर ए है मित्र, है ना, ये सही है ए नंबर, उसके वाष्प दाब से दुगुना, ये राइट आंसर है। चलिए, परम शून्य को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? ऑप्शन एक, वह तापमान जिस पर सब आणविक गति बंद हो जाती है। ऑप्शन बी है जिस पर जल दो सौ अंठानवे केल्विन पर उबलता है। ऑप्शन सी है जिस पर तरल हीलियम उबलता है। ऑप्शन डी है जिस पर आयतन शून्य हो जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, है ना, वह तापमान जिस पर सब आणविक गति बंद हो जाती है, वह तापमान जिस पर सब आणविक गति बंद हो जाती है परम शून्य कहलाती है। चलिए, जिस रासायनिक अभिक्रिया को उससे उष्मा निकलती है उसे डैश अभिक्रिया कहा जाता है। उष्माशोषी, संयोजन, अपघटन या उष्माक्षेपी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उसको उष्माक्षेपी कहते हैं। क्या कहते हैं? उष्माक्षेपी। ऑप्शन नंबर डी राइट है। निम्न में से कौन सी रासायनिक प्रतिक्रिया की प्रकृति हमेशा उष्माशोषी होती है? दहन प्रतिक्रिया, अपघटन प्रतिक्रिया, विस्थापन प्रतिक्रिया या संयोजन प्रतिक्रिया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, है ना, अपघटन प्रतिक्रिया। क्या होगा? अपघटन प्रतिक्रिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकाश ऊर्जा से पानी के अणु के विखंडन की प्रक्रिया को डैश कहते हैं। प्रकाश अपघटन, विकिरण अपघटन, विद्युत अपघटन या ताप अपघटन। राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक होगा, इसको कहते हैं प्रकाश अपघटन। क्या कहते हैं? प्रकाश अपघटन। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किया जाने वाला रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? Louis Pasteur, Robert Boyle, Berzelius या जॉन डाल्टन। तो right answer option number C है बर्जिलियस। किसने? बर्जिलियस ने इस विधि को तैयार किया था। चलिए ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक प्रतीकों के बारे में सच नहीं है? ऑप्शन एक, यह तत्वों के नामों के लिए एक आशुलिपि संकेतन है। यह प्रतीक एक या दो अक्षरों के होते हैं। क्लोरीन के लिए रासायनिक प्रतीक Cl है। ये जेम्स चैडविक और जे जे थॉम्सन द्वारा प्रस्तावित किए गए थे। तो right answer option number D होगा इसका, है ना, ये जेम्स चैडविक और जे जे थॉम्सन द्वारा प्रस्तावित किए गए थे। चलिए ठीक है। निम्नलिखित में से किसे औरम कहा जाता है? कांसा, सोना, चांदा, चांदी, तांबा। राइट आंसर आपका दिल कह रहा है, जोर जोर से सोना को घेर दीजिए। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भविष्य ईंधन किसे कहा जाता है? हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन या ऑक्सीजन। तो इसका right answer option number A होगा हाइड्रोजन। भविष्य ईंधन किसको कहते हैं? हाइड्रोजन को। निम्न में से किस एक का ईंधन मान अधिकतम होता है? हाइड्रोजन का, चारकोल का, प्राकृतिक गैस का या गैसोलीन का? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा मित्र, हाइड्रोजन का, है ना। किसका होगा? हाइड्रोजन का। तो ईंधन मान अधिक होता है, हाइड्रोजन का ईंधन मान अधिक होता है। प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? है ना, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? हाइड्रोजन, मीथेन, एथेनॉल या ब्यूटेन। आपका दिल कौन सा कह रहा है? हाँ वही कह रहा है जो हम सुन रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए राइट है, इसका हाइड्रोजन होगा और सही है ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन।
निम्नलिखित में से कौन से ईंधन से सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण होती है? डीजल से, केरोसिन से, डीजल से, केरोसिन से, हाइड्रोजन से या कोयला से? सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? तो ये होता है हाइड्रोजन से, जो आप जान ही रहे हैं, ऑप्शन सी, हाइड्रोजन से सबसे कम प्रदूषण होता है। ये एक ऐसा ईंधन है जिनसे प्रदूषण बहुत कम होता है। जल गैस किसका संयोजन है? जल गैस किसका संयोजन है? सी ओ और एच टू ओ का, सी ओ टू और सी ओ का, सी ओ और एच टू का, सी ओ टू और एच टू का। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, जानते ही हैं आप, सी ओ और एच टू का मिश्रण है जल gas. Water gas carbon monoxide और हाइड्रोजन का मिश्रण है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भाप अंगार गैस है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प का मिश्रण, कार्बन मोनोऑक्साइड और जलवाष्प का मिश्रण। सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए है मित्र, जो आपका दिल भी कह रहा है। कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण क्या हो गया? यह हो गया आपका भाप अंगार गैस, भाप अंगार गैस। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग नोदक या रॉकेट के ईंधन के रूप में किया जा सकता है? ऑप्शन एक, द्रव हाइड्रोजन, द्रव नाइट्रोजन, द्रव ऑक्सीजन, द्रव आर्गन, द्रव नाइट्रोजन, द्रव ऑक्सीजन, द्रव हाइड्रोजन प्लस द्रव ऑक्सीजन। अब सही आंसर लास्ट प्रश्न है और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है, द्रव हाइड्रोजन, द्रव ऑक्सीजन। तो आज हम लोगों ने पार्ट टू में, सॉरी, ये पार्ट थर्ड में हम लोगों ने 100 से लेकर के 150 तक के प्रश्नों को देखा है ना, 100 से लेकर 150 तक के प्रश्नों को देखा। टोटल इसमें 700 प्रश्न है, हम सब लेकर उपस्थित होंगे। तो धैर्य के साथ बस बने रहिए, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।